Welcome back to my YouTube channel Yoneek Classes. आज हम करेंगे क्लास ट्वेल्थ की जो हिंदी इलेक्टिव है उसका sample paper. cbse ने जो sample paper अपलोड किया है 2020 से 2021 का, उसे आज हम करेंगे। तो इसके आज हम जो एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस हैं उन्हें कवर करेंगे। तो देखिए, तो अगर अभी तक आपने इससे पहले वाली जो वीडियो फॉर्मेट की है हिंदी, जिसमें मैंने आपको हिंदी का जो sample paper है उसका जो फॉर्मेट चेंज हुआ है, यानी कि पूरा का पूरा जो फॉर्मेट है वो चेंज हो चुका है। जैसे पहले पेपर आता था हिंदी का, अब वो वैसे नहीं आता है। अब इसमें एमसीक्यूज टाइप क्वेश्चंस भी आने स्टार्ट हो चुके हैं। अगर नहीं देखी है तो देख लीजिए, और जो मार्क जो मार्किंग किस कितने नंबर के कौन से क्वेश्चन आएँगे उन सब के बारे में वहाँ पर डिटेल में दिखा बताया गया आपको, तो उसे देख लीजिए। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। ये जो थर्ड क्वेश्चन है ये अभिव्यक्ति और माध्यम की बुक से आया हुआ है, या फिर हम कह सकते हैं कार्यालय हिंदी और रचनात्मक जो लेखन है उसमें से पूछे गए हैं जो वैकल्पिक क्वेश्चंस हैं, जो एमसीक्यू टाइप क्वेश्चंस है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जनसंचार के आधुनिक माध्यमों में सबसे पुराना माध्यम है। तो तो आप सभी को पता होगा कि जो जनसंचार की जो बुक है, यानी कि अभिव्यक्ति और माध्यम की जो बुक है, हमने उसे कंप्लीट कर लिया है। अगर अभी तक आपने जो चैप्टर हैं वो नहीं देखे हैं अभिव्यक्ति और माध्यम के, तो देख लीजिए, क्योंकि अगर जब तक आप नहीं समझेंगे, क्योंकि अभिव्यक्ति और माध्यम के जो क्वेश्चंस हैं वो एमसीक्यू क्वेश्चंस भी आ रहे हैं आपके और लिखने के लिए भी आएँगे आपके। तो टोटल अभिव्यक्ति और माध्यम के जो क्वेश्चंस हैं वो आपके 25 के बनते हैं। तो 25 जो नंबर है वो कम नहीं होते हैं, तो आप देख लीजिए और उनको कवर कर लीजिए अपने चैप्टर्स को, जिसमें आपको हर चीज़ का रीज़न दिया गया है, डिटेल दी गई है हर किसी क्वेश्चन की, और हर चैप्टर को अच्छे से कवर करवाया गया है। अब देखिए, जो एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं वो उनमें से ही बनते हैं, जो छोटी छोटी बातें आपको ध्यान रखनी होती है। तो देखिए, अब जो क्वेश्चन था जनसंचार के आधुनिक माध्यमों में सबसे पुराना माध्यम पूछ रखा है। तो देखिए, हमें ऑप्शंस देखने हैं। अगर आपने देख रखी हैं वीडियोस, आपको आता है, तो आप साथ साथ में आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इनका आंसर बताते जाइए। Option one radio, option two जो है इसका टीवी, तीसरा है प्रिंट, और चौथा है नारद मुनि। तो आप जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर कौन सा होगा। आई होप अभी तक आपने बता दिया होगा। इसका जो आंसर है वो होगा प्रिंट, क्योंकि जो प्रिंट माध्यम है वो क्या है, सबसे पुराना माध्यम है, हम सभी जानते हैं। अगर आप सभी ने वीडियो देखी है तो प्रिंट माध्यम क्या सबसे पुराना माध्यम है, और ये ईसाई धर्म के प्रचार के लिए जो प्रिंट माध्यम है उसका उत या फिर उत्पत्ति कही जा सकती है, इसलिए हुई थी।
तो प्रिंट माध्यम होगा इसका सही आंसर। अगला देखिए, दृश्य श्रव्य प्रिंट जनसंचार माध्यम का उदाहरण हो सकते हैं। तो इसमें आप देखिए दृश्य श्रव्य प्रिंट, तो पहले ऐसे अगर ये आपने देखा होगा यहाँ पर दृश्य लिख रखा है, यहाँ पे श्रव्य है और यहाँ पर प्रिंट माध्यम है। तो ये क्या, इसका मतलब क्या है, हमें इनकी उदाहरण देने हैं कि दृश्य जो माध्यम है वो कौन सा होता है, टीवी होता है, हम सभी जानते हैं, हम उसे देखते हैं। श्रव्य माध्यम के अंतर्गत कौन सा आता है, रेडियो आता है। और प्रिंट माध्यम की बात देखिए, प्रिंट माध्यम, अब ऑप्शन देखिए, क्योंकि हमें दो ऑप्शन क्या दिख रहे हैं, टीवी और रेडियो के हमें दिख रहे हैं यहाँ पर। तो दो ऑप्शंस में टीवी और रेडियो है, थर्ड और फोर्थ हमारे दोनों कट हो जाते हैं क्योंकि इनमें ये ऑप्शंस मैच नहीं हो रहे हैं। अब तीसरा प्रिंट माध्यम, प्रिंट माध्यम कागज और समाचार पत्र, तो कौन सा होगा, कागज। अब आप कहेंगे कागज, क्योंकि जो कागज है उस पर लिखी हुई जो चीज़ें होती है वो प्रिंट माध्यम होती है। पर यहाँ पर आप गलती कर जाएंगे अगर आपने ये ऑप्शन सोचा है या फिर आपने इसका आंसर दिया है। क्यों? क्योंकि जो कागज़ है, अगर कागज़ हमारा कोरा कागज़ भी हो सकता है जिस पे कुछ ना लिखा हो, तो उससे क्या है, उससे जनसंचार नहीं होगा। तो ये क्या है, एक गलत होगा, क्योंकि जनसंचार का माध्यम इन्होंने पूछ रखा है। तो समाचार पत्र क्या है, एक जनसंचार का कार्य करता है। जनसंचार का मतलब है अधिक से अधिक लोगों तक जानकारी पहुंचाने का कार्य करता है। तो इसका जो ऑप्शन हमारा सेकंड है वो इसका सही होगा। अगला देखिए, इंटरनेट पत्रकारिता आजकल बहुत लोकप्रिय है, क्योंकि इंटरनेट पत्रकारिता, इंटरनेट पत्रकारिता मतलब है जो इंटरनेट पर जो हमें समाचार उपलब्ध होते हैं वो क्यों लोकप्रिय हैं, उनका रीज़न बताना है। तो ऑप्शन ए देखिए, इससे दृश्य, श्रव्य एवं प्रिंट तीनों माध्यम एक साथ लाभ देते हैं। तो एक साथ ऐसा लाभ, एक साथ लाभ नहीं दे सकते हैं। अगला देखिए, इससे खबरें बहुत तीव्र गति से पहुंचाई जाती है। तो इंटरनेट पत्रकारिता का लाभ एक यही होता है कि इससे क्या है, जो खबरें हैं वो तीव्र गति से, तेज गति से, जल्दी से जल्दी, क्योंकि जब तक न्यूज़ चैनल पर भी नहीं आती है तब तक क्या है, जो आसपास जो मौजूद होते हैं वो क्या करते हैं, उसकी वीडियो वायरल कर देते हैं, वीडियो बनाकर डाल देते हैं। तो इसका जो सेकंड है वो सही है। अब हम थर्ड देखते हैं ऑप्शन, वो सही क्यों नहीं है। देखिए, इससे सही समाचार जल्दी प्राप्त होते हैं। तो हमेशा ऐसा नहीं होता है कि जो इंटरनेट पत्रकारिता है उससे सही समाचार, सही सूचना प्राप्त हो। बहुत बार हमने देखा है कि इंटरनेट पत्रकारिता का गलत प्रयोग किया जाता है, गलत वीडियोस वायरल की जाती है, गलत जो न्यूज़ है वो वायरल की जाती है। तो ये वाला ऑप्शन गलत है। अग, अगला देखिए, अब अगला देखिए फोर्थ वाला, ये क्यों गलत है। इससे खबरों की पुष्टि जल्दी होती है। तो जो पुष्टि की बात है वो खबरों की जल्दी इससे नहीं होती है। जब तक कोई भी रिपोर्ट नहीं की जाती या फिर पुष्टि नहीं की जाती तो इंटरनेट खुद ब खुद इसकी पुष्टि नहीं कर सकता है। तो ये तो बिल्कुल ही गलत है।
अब अगला देखिए फ्रीलांसर होता है। तो फ्रीलांसर आपने पढ़ा होगा कि पत्रकार जो है तीन प्रकार के होते हैं। पहला पूर्णकालिक पत्रकार, दूसरा दूसरा जो होता है अंशकालिक पत्रकार और तीसरा होता है फ्रीलांसर पत्रकार। तो अब ये पूछ रखा है कि फ्रीलांसर या फिर फ्रीलांसर पत्रकार क्या होता है? तो पूर्णकालिक पत्रकार और अंशकालिक पत्रकार, ये तो खुद ही दो प्रकार हैं। तीसरा क्या होता है? फ्रीलांसर होता है। मैंने आपको उसकी ट्रिक भी बताई थी। फ्री का मतलब क्या होता है? स्वतंत्र होता है, मुक्त होता है, आज़ाद होता है। तो अब देखिए स्वतंत्र पत्रकार को ही फ्रीलांसर पत्रकार कहा जाता है, इसलिए इसका थर्ड जो ऑप्शन है वो सही। अब अगला देखिए समाचार लेखन के छह ककार हैं। तो जो समाचार लेखन है उसके छह ककार कौन से हैं? तो इसका जो थर्ड वाला है ये इसका सही है, क्या, कौन, कहाँ, कब, क्यों, कैसे, ये इसके छह ककार हैं। तो इसी के साथ जो जनसंचार यानी कि इसी के साथ जो अभिव्यक्ति और माध्यम है वो आपके पाँच नंबर का यहाँ पर एमसीक्यू का लेता है। तो पाँच नंबर के क्वेश्चंस हो गए हैं, पाँच नंबर के एमसीक्यूज हो गए। अब आपका जो है वो अब पाठ्य पुस्तक में से आएगा, इसका मतलब जो टेक्स्ट बुक है उसमें से आपके पूछे जाएँगे। तो जो दस नंबर है वो आपकी कविता में से दस नंबर जो है, पाँच नंबर की कविता है और पाँच नंबर का जो आपके चैप्टर है, जो पार्ट है, उसका कोई भी आपका पैराग्राफ देके उसके पाँच क्वेश्चन पूछे जाएँगे, वो भी एमसीक्यू वो भी एमसीक्यू बेस्ड होंगे। तो देखिए फोर्थ वाला हमारी कविता है। तो देखिए हमें कविता दी दी गई है, तोड़ो कविता। तो आप सभी को पता होगा जितनी भी कविताएँ हैं उनकी जो व्याख्या है, सह प्रसंग व्याख्या हमने अपलोड कर रखी है, नहीं देखी तो देख लीजिए, क्योंकि कविता के बीच में से कहीं से भी जो एमसीक्यू क्वेश्चन है वो बन सकते हैं, इसलिए आपको उसका अर्थ अच्छे से आना चाहिए। अब देखिए तोड़ो कविता, तोड़ो तोड़ो तोड़ो, ये पत्थर ये चट्टाने, ये झूठे बंधन टूटे तो धरती को हम जाने, सुनते हैं मिट्टी में रस है जिससे उगती दूब है, अपने मन के मैदानों पर व्यापी कैसी ऊब है। तो ये तोड़ो कविता है। अब इसके इसके अकॉर्डिंग क्या है आपके एमसीक्यू क्वेश्चन है। तो पहला एमसीक्यू क्वेश्चन है आपका, कवि किसे तोड़ देने की बात करता है? तो कवि किस चीज़ को तोड़ देने की बात करता है? अगर आपने इसकी व्याख्या नहीं देखी है तो आप क्या सोचेंगे कि यहाँ पर कविता में जो लिख रखा है कवि ने उसी चीज़ को तोड़ने की बात करता है, पर कवि जो लिखता है उसी को हम उसका अर्थ नहीं समझ सकते हैं, क्योंकि उस अब आप ट्वेल्थ में हो चुके हैं तो आपको ऐसा नहीं है कि जो लिखा हुआ है वही आपका सही अर्थ होगा कविताओं में। जो लिख रखा है कवि एक बात तो जो लिखी हुई है उसके द्वारा जो उसकी मन की बात है उसे पहुंचाना चाहता है। तो देखिए तोड़ो तोड़ो तोड़ो, ये पत्थर ये चट्टाने, ये झूठे बंधन टूटे। तो आप क्या सोचेंगे, पत्थर तोड़ने के लिए कह रहा है कवि या फिर चट्टाने तोड़ने के लिए कह रहा है, अगर कविता नहीं पढ़ी है तो। तो यहाँ पर आप गलती कर जाएँगे और आप इसका गलत आंसर लगा के आ जाएँगे।
और अगर आप इसकी व्याख्या अच्छे से करेंगे, हर कविता की व्याख्या अच्छे से करेंगे, क्योंकि मेरा मानना यही है कि एमसीक्यू क्वेश्चंस जो हैं वो आपके बीच में से पूछे जाते हैं, जिसको आपको पढ़कर अच्छे से समझकर ही आप क्या कर सकते हैं, उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन है पत्थर को, दूसरा है चट्टान को, तीसरा झूठे बंधनों को, चौथा है हमारा जीवन के अवरोधों को। तो ये जो तीन ऑप्शन है स्टार्टिंग के, इनके द्वारा जो कवि है वो क्या कहना चाहता है, क्योंकि देखिए हमारी जो ये पंक्तियां हैं, पत्थर तोड़ने के लिए कह रहा है, चट्टान तोड़ने के लिए कह रहा है और झूठे बंधन तोड़ने के लिए कह रहा है। तो ये क्या है, प्रतीक रूप में इस्तेमाल किया गया है कवि के द्वारा। कवि असल में कहना चाहता है कि जीवन के जो अवरोध हैं, जिनके द्वारा हम आगे नहीं बढ़ पाते हैं, उन चीज़ों को तोड़ो। तो इसका जो ऑप्शन फोर्थ है वो इसका सही आंसर होगा, जीवन के अवरोधों को तोड़ने की बात कर रहा है। अब सेकंड क्वेश्चन देखिए, झूठे बंधन किसे कहा गया है? तो जो झूठे बंधन है वो किसे कहा गया है? पहला ऑप्शन परंपरा को, दूसरा रीति रिवाज, तीसरा धर्म जाति और चौथा खोखले रिश्ते। तो जो झूठे बंधन तोड़ने के लिए कवि कह रहा है, वो कवि कह रहा है कि जो धर्म जाति है, जिनके जो क्या है, एक अवरोध है जीवन में, एक अवरोध का काम कर रहे हैं, एक रुकावट का काम कर रहे हैं, जिसके द्वारा, जिसके कारण के हम आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। तो धर्म जाति को यहाँ पर इंगित किया गया है। झूठे बंधन कहने का मतलब कवि का यही है कि जो धर्म जाति है उनको तोड़ने की यहाँ पर बात कह रहा है। इसका मतलब जो धर्म जाति में बंद कर अगर जो मनुष्य है वो काम नहीं कर पा रहा है तो उस चीज़ को हटाओ और आगे बढ़ो। तो ये चीज़ कही जा रही है। अगला देखिए, धरती किसका प्रतीक है? तो धरती यहाँ पर किस चीज़ का प्रतीक है? ऑप्शन वन है यहाँ पर जमीन। तो ये प्रतीक रूप नहीं है, धरती का अर्थ ही क्या है या फिर पर्यायवाची क्या होता है? जमीन होता है। तो ये हमारा ऑप्शन कट हो जाएगा यहाँ पर। इसका ऑप्शन देखिए जो सेकंड है मन। तो जो धरती है वो मन का प्रतीक है। यहाँ पर धरती का धरती का जो प्रयोग किया गया है यहाँ पर मन को लेकर किया गया है। कवि जो इसमें कहना चाहता है कि इसमें कहना चाहता है कि पत्थर तोड़ो, चट्टाने तोड़ो, झूठे बंधनों को तोड़ो, तभी हम क्या, तभी हम धरती को जानेंगे। सुनते हैं मिट्टी में रस है जिससे उगती दूब है। तो यहाँ पर जो धरती है इसका मतलब है मन। जब हम पत्थरों को, चट्टानों को तोड़ेंगे, यानी कि अपने जीवन के जो अवरोध हैं, जो रुकावटें हैं, उनको तोड़ेंगे और आगे बढ़ेंगे, तभी हम मन को अच्छे से पहचान पाएंगे। तो इसका जो ऑप्शन ऑप्शन जो हमारा सेकंड है वो इसका सही है। अगला देखिए, अगला अगला क्वेश्चन फोर्थ वाला क्वेश्चन देखिए, ये वाला, जिससे उगती दूब है। तो यहाँ पर जो दूब है उसका अर्थ क्या है या फिर क्या होती है? दूब हम सभी जानते हैं कि दूब जो है घास को कहा जाता है, पर यहाँ पर जो कवि है वो दूब का इस्तेमाल किस लिए कर रहा है, क्या कहने के लिए कर रहा है? तो देखिए, पहला सृजन, दूसरा पुस्तक, तीसरा घास और चौथा रस। तो यहाँ पर जो धूप का प्रयोग किया जा रहा है कवि के द्वारा, वो सृजन कार्य के सृजन कार्य सृजन कार्य के लिए किया जा रहा है, क्योंकि ये एक प्रतीकात्मक कविता है। इसमें जो कविता है, इसमें जो कवि है वो इन सारी चीज़ों को तोड़कर जो ज़मीन है उसे साफ़ कर देना चाहता है और उस पर खेती करना चाहता है। क्योंकि जब तक जो ज़मीन है उसमें पत्थर होते हैं, चट्टाने होते हैं, तो उससे क्या होता है, खेती सही से नहीं होती, उबड़ खाबड़ होती है तो खेती नहीं होती है, दूब नहीं उगती है, घास नहीं उगती है। तो इसका मतलब यही है कि जब तक हमारे मन में मैल होगा तब तक हम रिश्तों में नहीं जुड़ पाएँगे, तब तक हम सृजन कार्य नहीं कर पाएँगे। तो यहाँ पर जो सृजन है वो इसका सही अर्थ होगा, क्योंकि धूप का अर्थ ही सृजन यहाँ पर बताया गया है, प्रतीक के रूप में प्रयोग किया गया है। तो आप देख रहे होंगे कि जो कविता है उसका सही सही नहीं पूछा गया, कविता के अंदर की बात पूछी गई है। अगर आपको इनकी व्याख्या आती होगी तो आप कर सकते हैं। अगला फिफ्थ जो क्वेश्चन है वो देखिए, मन में ऊब होने से क्या होगा। मन में ऊब का मतलब है, अगर मन में ऊब होगी, ऊब का मतलब है मन में बुराई होगी, मन में मैल होगा किसी के प्रति, तो हम क्या है, हम सृजन कार्य नहीं कर सकते हैं। हम उस, हम जो कार्य है, तो यहाँ पर देखिए सृजन कार्य, तो यहाँ पर सृजन को लेकर, सृजन मतलब ही रचना होती है। तो देखिए पहला रचना नहीं होगी, दूसरा आधी रचना होगी, तीसरा अच्छी रचना होगी, चौथा हमारा अधूरी रचना होगी। तो इसका जो फोर्थ है वो सही होगा। अब आप कहेंगे कि मैंने कहा था कि रचना नहीं होगी, सृजन नहीं हो पाएगा, इसका मतलब है कि अधूरी रचना होगी, हमारी जो सृजन प्रक्रिया है वो पूर्ण नहीं होगी। अगर हमारे मन में ऊब होगी, मैल होगा, खीस होगी, किसी के प्रति जलन होगी, तो जो सृजन कार्य है वो अधूरा रहेगा, ना तो वो कभी पूरा होगा और ना ही वह शुरू, ना ही ऐसा होगा कि वो स्टार्ट नहीं किया गया, शुरू नहीं किया गया, बीच में जाके कहीं पर रुक जाएगा। तो हम ये भी नहीं कह सकते कि आधी रचना होगी, कि हमें नहीं पता है कि आधी भी होगी या नहीं होगी, क्या पता शुरुआत में जाकर ही वो रचना जो है रुक जाए। तो अधूरी रचना यानी कि उसमें जो रच, जो रचना है वो पूर्ण नहीं होगी, कुछ ना कुछ उसमें कमी प्रकट होगी हमें। जैसे कि कभी कभार क्या होता है, मान लीजिए कोई कविता लिखने के लिए, कभी कभार क्या होता है, कोई कविता लिखता है तो उसकी कविता अच्छी नहीं लगती है, क्योंकि कभी कभार उसका मन सही नहीं होता है, अच्छे से वह नहीं लिख पाता है। तो इससे क्या है, उसकी अधूरी रचना कही जाती है, कही जाती है। इसी तरीके से हम कोई कार्य कर रहे हैं जिसमें हमारा मन नहीं लग रहा है, हमारे मन में कुछ और ही बात चल रही है, जैसे कि आप पढ़ने बैठे हैं और आपका मन नहीं लग रहा है, आप किसी बात में खोए हुए हैं, तो ये अधूरी पढ़ाई होगी, आप पूर्ण रूप से नहीं पढ़ रहे हैं।
तो ये अधूरी पढ़ाई होगी। तो यही यहाँ पर जो कवि कहना चाहता है कि मन में जब तक ऊब होगी, तब तक अधूरी रचना होगी। तो ये हमारा हो गया। अब देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, फिफ्थ क्वेश्चन। फिफ्थ क्वेश्चन हमें एक यहाँ पर गद्यांश दिया गया है, तो चलिए इसे रीड करते हैं तो हम आगे बढ़ेंगे। ये जो गद्यांश है, हम पहचानेंगे कौन से चैप्टर से आया हुआ है। आपको जो गद्यांश पढ़ते ही समझ आ जाना चाहिए कौन से चैप्टर से। तो देखिए, भारत की सांस्कृतिक विरासत यूरोप की तरह म्यूजियम्स और संग्रहालयों में जमा नहीं थी। वह उन रिश्तों से जीवित थी जो आदमी को उसकी धरती, उसके जंगलों, नदियों, एक शब्द में कहे उसके समूचे परिवेश के साथ जोड़ते थे। अतीत का समूचा मिथक संसार की पोथियों में नहीं, इन रिश्तों की अदृश्य लिपि में मौजूद रहता था। यूरोप में पर्यावरण का प्रश्न मनुष्य और भूगोल के बीच संतुलन बनाए रखने का है। भारत में यही प्रश्न मनुष्य और उसकी संस्कृति के बीच पारंपरिक संबंध बनाए रखने का हो जाता है। तो ये जो आपने गद्यांश यहाँ पर अभी पढ़ा, आपको पता चला होगा कि ये गद्यांश कहाँ से आया हुआ है, कौन से चैप्टर से आया हुआ है। अगर आपने चैप्टर्स पढ़ रखे होंगे तो आपको पता होगा ज़रूर। तो ये जो गद्यांश है, यह आपका जो चैप्टर नंबर सेवन है, आपकी जो बुक अंतरा भाग दो का जो चैप्टर नंबर सेवन है, जहाँ कोई वापसी नहीं, निर्मल वर्मा के द्वारा यह चैप्टर लिखा गया है, पार्ट लिखा गया है, तो ये उस उस चैप्टर का है। तो इससे संबंधित अब जो प्रश्न है वो करते हैं हम। देखिए, फर्स्ट जो क्वेश्चन है, भारत की सांस्कृतिक विरासत विरासत किसमें निहित है? तो जो भारत की सांस्कृतिक विरासत है किसमें निहित है, किसमें शामिल है? तो आपने जो फर्स्ट लाइन पढ़ी होगी तो इसमें बता रखा है कि जो भारत की सांस्कृतिक विरासत है वो यूरोप की तरह, क्योंकि यहाँ पर तुलना की गई है भारत की और यूरोप की। यूरोप में क्या होता है, म्यूजियम, संग्रहालयों में उनके सांस्कृतिक जो विरासत है वह धरी हुई है। परंतु हमने जो फर्स्ट जो ये लाइन पढ़ी है इसमें बताया हुआ है कि भारत की जो सांस्कृतिक विरासत है वो यूरोप की तरह ना तो म्यूजियम्स में है और ना ही संग्रहालयों में है। वह कहाँ पर है? वह असल में रिश्तों में जीवित है। तो इसमें देखिए, यहाँ पर आपको दिखेगा संग्रहालय में, दूसरा परिवेश में, तीसरा जंगल में और चौथा रिश्तों में। तो इसका जो लास्ट वाला है, फोर्थ जो है रिश्तों में, वो इसका सही होगा। तो आपको इस तरीके से थोड़ा समझना है जो भी, क्योंकि जो लैंग्वेज होती है थोड़ी हार्ड हो जाती है, एक कहीं से बीच में से आपका कोई भी लाइन उठा के दी गई है। तो अगर आपने चैप्टर पढ़ा होगा ऊपर, इससे जो ऊपर का संदर्भ है, मतलब कि इससे ऊपर की जो लाइन है आपको पता होंगी, तो आपको पता चल जाएगा कि अभी जैसे कि यहाँ पर इन्होंने सीधे लिख दिया, तो हमें पता चल, हमें अगर चैप्टर पढ़ रखा है तो पता चलेगा कि यहाँ पर भारत और यूरोप की क्या कर रहे हैं, तुलना की जा रही है, अंतर किया जा रहा है निर्मल वर्मा के द्वारा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, गद्यांश में किसके मिथक संसार की बात हो रही है?
तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि हमने जो ऊपर पढ़ा है कि यहाँ से अतीत का समूचा मिथक संसार पोथियों में नहीं, इन रिश्तों की अदृश्य लिपि में मौजूद रहता था। तो यहाँ पर जो बात की जा रही है, यहाँ पर भारत की बात की जा रही है कि भारत का जो अतीत है वो ना तो पोथियों में, पोथियों मतलब ना तो किताबों में संग्रहित है, ना तो किताबों में शामिल है केवल, और ना ही संग्रहालयों में शामिल है। वो कहाँ पर है? वो तो असल में अदृश्य लिपि में है। अदृश्य लिपि, रिश्तों की अदृश्य लिपि में है, यानी कि रिश्तों में कायम है, रिश्तों की अदृश्य लिपि में है। तो यहाँ पर किसकी बात की गई? भारत की बात की गई है। तो इसका ऑप्शन जो सेकंड है वो इसका सही होगा, भारत की। अगला क्वेश्चन देखिए, रिश्तों की अदृश्य लिपि से आप क्या समझते हैं? तो यहाँ पर जो रिश्तों की अदृश्य लिपि है, इसका मतलब है, फर्स्ट देखिए इसका ऑप्शन मनुष्य के आपसी संबंध, तो मनुष्य के आपसी संबंध नहीं होगा इसका। सेकंड देखिए भारत की सांस्कृतिक पहचान, ये भी नहीं है। अगला देखिए प्रकृति से रिश्ता, केवल प्रकृति से रिश्ता भी नहीं होगा। फोर्थ देखिए मनुष्य और प्रकृति का संबंध, तो इसका सही होगा। रिश्तों की अदृश्य लिपि का मतलब है कि जो मनुष्य और प्रकृति का एक दूसरे में जो संबंध है उसको ही रिश्तों की अदृश्य लिपि यहाँ पर कहा गया है। तो इसका जो फोर्थ है वो इसका सही है। अगला देखिए क्वेश्चन, मनुष्य और भूगोल के बीच संतुलन से आप से क्या अभिप्राय है? तो मनुष्य और भूगोल, यहाँ पर जो मनुष्य और भूगोल, भूगोल का मतलब यहाँ पर प्रकृति इस्तेमाल किया गया है। प्रकृति को हम पर्यावरण भी कहते हैं क्योंकि जो प्रकृति हमारे आसपास का पर्यावरण ही होती है। तो देखिए यहाँ पर जो थर्ड ऑप्शन है पर्यावरण और, और मनुष्य का संबंध, ये इसका सही होगा। अब बाकी चेक कर लेते हैं कि वो सही क्यों नहीं है। तो फर्स्ट देखिए इसका जो था मनुष्य और धरती का संबंध, तो ये सही नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे धरती, केवल धरती का इस्तेमाल किया गया, पेड़ पौधे वायु, इन क्योंकि प्रकृति और पर्यावरण में ये सारी चीज़ें आती हैं तो केवल धरती को हम शामिल नहीं कर सकते, और भी बाकी चीज़ें हैं पर्यावरण में। अगला देखिए ऑप्शन जो इसका सेकंड है, अपने परिवेश से संबंध। अपने परिवेश से संबंध मतलब अपने आसपास का जो परिवेश है केवल वहाँ तक सीमित रहना। तो मनुष्य केवल वहाँ तक सीमित नहीं रहता, उसका केवल उसी चीज़ों से संबंध नहीं होता, उसका संसार भर की जो चीज़ें हैं, पूरे भारत में जो पर्यावरण है उससे संबंध होता है। तभी तो वह अगर मान लीजिए केवल अपने आसपास से संबंध रखेगा तो अपने आसपास को स्वच्छ रखे, और बाकी जैसे कि हम बहुत बार ये बातें सामने आती थी कि हम अपने घर को साफ सुथरा रख के क्या करते थे, गली में कूड़ा कचरा फेंक देते थे। तो ये हम जब छोटे थे तभी भी पढ़ते थे हम ये चीज़ें, और हमने कई बार देख भी रखी अपने आसपास। तो ये चीज़ें क्या होती हैं, अपने घर को साफ करना, यह अपने परिवेश के लिए क्या है, उससे संबंध जोड़ रहे हैं क्योंकि हम अपने घर में रहते हैं, पर हम गली को अपने आसपास का परिवेश नहीं समझते थे, इसलिए वहाँ पर कूड़ा कचरा डाल देते थे।
तो ये भी गलत होगा। तो पर्यावरण और मनुष्य का संबंध ही यहाँ पर सही होगा। अब देखिए फोर्थ वाला क्यों गलत है पर्यावरण को बचाना? ये इसलिए गलत है क्योंकि यहाँ पर मनुष्य और भूगोल के बीच संतुलन की बात की गई है कि मनुष्य और प्रकृति में जब अच्छा संबंध होगा, जब संबंध स्थापित होगा, तभी तो वह क्या होगी, वह संतुलन में होगी। केवल यहाँ पर पर्यावरण के बारे में नहीं कहा गया, उसको बचाने के बारे में नहीं कहा गया। अगला क्वेश्चन फिफ्थ देखिए, भारत में पर्यावरण का प्रश्न किससे संबंधित है? जो तो भारत में जो पर्यावरण का संबंध है, पर्यावरण का जो प्रश्न है वो किससे संबंधित है? तो अगर आपने पैराग्राफ पढ़ा है अभी जो ऊपर दिया था, तो इसमें आपको साफ साफ लिख रखा है कि संस्कृति से संबंधित है। भारत का जो पर्यावरण है वो संस्कृति से संबंधित है और यूरोप का क्या है? तो आप देखिए यहाँ पर यूरोप में पर्यावरण का प्रश्न क्या है, मनुष्य और भूगोल के बीच में संतुलन बनाए रखना है। और भारत का जो पर्यावरण का प्रश्न है वो मनुष्य और उसकी संस्कृति है। तो यहाँ पर जो संस्कृति, इसका ऑप्शन लास्ट वाला वो इसका सही होगा, तो इसका ये फोर्थ सही होगा। अब अगला देखिए, अगला जो ये क्वेश्चन है ये हमारे जो दूसरी हमारी पाठ्य पुस्तक है यानी कि अंतराल भाग दो से आए हुए हैं। तो ये देखिए पहला जो क्वेश्चन है ये हमारे सात नंबर के टोटल होंगे। तो देखिए पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं, चूल्हा ठंडा किया होता तो दुश्मनों का कलेजा कैसे ठंडा होता। पंक्ति में चूल्हा ठंडा करने का क्या अर्थ है? तो ये जो क्वेश्चन है ये सूरदास की झोपड़ी से आया हुआ है जिसे प्रेमचंद ने लिखा है। तो जो ये जो क्वेश्चन है इसमें हमें पूछ रखा है ये वाक्य किसी ने कहा था जो सूरदास की झोपड़ी के अंतर्गत। तो ये जो वाक्य है इसमें चूल्हा ठंडा करना जो है उसका अर्थ पूछ रखा है इन्होंने। तो देखिए पहला चूल्हा बुझा देना, तो चूल्हा जो है उसे बुझा देना इसका मतलब ये नहीं है, क्योंकि जो अगला देखिए चूल्हे की आग बुझा देना ये सही होगा, क्योंकि हम हम सामान्यतः कह देते हैं चूल्हा बुझा दिया तो ये सही नहीं होगा। चूल्हे की आग बुझा देना इसका मतलब ये था कि अगर चूल्हे की आग बुझ जाएगी तो जो सूरदास की झोपड़ी है वो कैसे जलती, इसका मतलब ये था। जब सूरदास की झोपड़ी जल गई थी तो उस समय ये वाक्य किसी के द्वारा कहा गया था कि चूल्हा ठंडा किया होता तो दुश्मनों का कलेजा कैसे ठंडा होता। इसका मतलब है अगर चूल्हे की आग जो है वो बुझा दी होती तो जो दुश्मन है उसे मौका कैसे मिलता, उसके जो घर है उसकी जो झोपड़ी उसमें आग लगाने का मौका कैसे मिलता, तो उनका कलेजा कैसे ठंडा होता, वो खुश कैसे होते। तो इसका जो बी है वो इसका सही आंसर यानी कि दूसरे वाला सही है इसका। अब देखिए सेकंड वाला क्वेश्चन देखिए, सैलानी किसे कहते हैं? तो जो सैलानी होता है वो पर्यटन को कहा जाता है।
जो आने जाने वाले होते हैं, पर्यटन होते हैं। तो इसका जो सी है इसका आंसर वो सही आंसर होगा, पर्यटन करने वाला। अगला देखिए, महीप कौन था? तो आपको पता चला ये सैलानी किसे कहते हैं, कौन से चैप्टर से आया है, या आपका आरोहण जो चैप्टर था जिसे संजीव ने लिखा है वो वहाँ से आया है। अगला देखिए आरोहण, अगला देखिए महीप कौन था? तो जो महीप है वो भी आरोहण जो आपकी, आपका पार्ट है उसमें से आया हुआ है। तो महीप कौन था? भूपदाता का जो लड़का है उसको ही उसका नाम क्या था? महीप था। तो ये इसका जो बी वाला जो सेकंड है वो सही होगा, भूपदाता का बेटा। अगला क्वेश्चन देखिए, आरोहण कहानी की मूल संवेदना क्या है? अगर आपने आरोहण कहानी पढ़ रखी है तो आपको पता होगा कि इसकी मूल जो संवेदना है, क्यों लिखी गई आरोहण कहानी, इसके पीछे क्या कारण था। तो मतलब कि इसकी संवेदना पूछ रखी है कि लेखक ने आरोहण कहानी लिखी है तो क्यों लिखी गई थी, किस चीज़ को उठाकर लिखी गई है, या पढ़ने के बाद हमें क्या पता चलता है। तो ये जो है ये एक पर्वत, पर्वतीय जो लोग हैं जो पर्वत पर रहते हैं उनके बारे में जिक्र किया गया है। उन वो कितने सारी कठिनाइयाँ सहते हैं, जैसे कि भूपदाता ने इतनी सारी कठिनाई सही, इसके ही साथ उनकी जो पत्नी है उन्होंने भी सही, इस तरीके की जो बातें हैं वो इसमें बताई गई है। तो इस, इसमें जो पर्वतीय लोग हैं उनका संघर्ष दिखाया गया है कि वो अपनी ज़िंदगी में कितना ज़्यादा संघर्ष करते हैं। तो ये बात इस चीज़ से भी स्पष्ट होती है कि भूपदाता ने खेत बनाया जब पहाड़ टूट के गिर गया था, तो दोबारा से क्या है उन्होंने जीवन शुरू किया, बैलों को लेकर गए ऊपर दो बैलों को, तो इस तरीके से उन्होंने बता रखा है। तो इसमें पर्वतीय लोगों का संघर्ष, संघर्ष में जो जिंदगी है वो इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, लेखक ने माँ की तुलना बत्तख से क्यों की है? तो ये चैप्टर कहाँ, ये कौन से चैप्टर से आया है? यह आपका जो चैप्टर बिस्कोहर की माटी है जिसे डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी ने लिखा है उसमें से आया है। तो यहाँ पर जो विश्वनाथ हैं वो यहाँ पर विश्वनाथ का जो नाम है इस पार्ट में बिस्मनाथ लिख रखा है, बिस्म, जैसे कि वी होता है उसे इन्होंने बी बना रखा है, बिस्मनाथ। तो जो बिस्मनाथ हैं, जो बिस्मनाथ हैं उन्होंने अपनी माँ की तुलना किससे की? एक बत्तख से की। क्योंकि जब वह एक बत्तख को देखते हैं कि वो किस प्रकार जब वह अंडे देने वाली होती है तो पानी को छोड़कर ज़मीन पर आ जाती है और किस प्रकार से वह अंडों को सेकती है, बड़ी सतर्कता के साथ सेकती है, उन्हें छिपाए रखती है, अपने जो पंख होते हैं उनमें छिपाए रखती है। तो यहाँ पर जो बत्तख है वो एक तरीके से उसकी तुलना माँ से की गई है। इसी प्रकार से जो माँ है वो क्या करती है, अपने आंचल में क्या करती है, बच्चे को छिपाए रखती है दुनिया से।
तो यहाँ पर इसलिए जो लेखक है उन्होंने माँ की तुलना बत्तख से की है। तो ये जो इसके फर्स्ट पॉइंट देखिए, इसके फर्स्ट पॉइंट में लिखा है अपनी नज़रों के सामने रखने से, तो ये तो गलत होगा। माँ अपनी नज़रों के सामने रखना चाहती है बच्चों को, परंतु दुनिया की नज़रों से बचाए रखना चाहती है। तो ये फर्स्ट ऑप्शन गलत है। सेकंड देखिए, उसके खाने पीने का ख्याल रखने के कारण, तो ये भी नहीं है। अगला देखिए, उसकी देखभाल करने से, ये भी गलत है। अगला देखिए, बच्चों की प्रति सतर्क रहने से, तो यहाँ पर जो बत्तख है और माँ है उसमें एक कॉमन चीज़ यहाँ पर लेखक को दिखाई देती है कि जो बत्तख है वो भी क्या करती है, अपने बच्चों को सतर्कता के साथ रखती है, दुनिया से छिपा के रखती है, सतर्कता के साथ रखती है, क्योंकि बत्तख की जो चोंच होती है वो बहुत पैनी होती है, अगर चुभ जाएगी तो अंडे फूट जाएंगे, पर वो बड़ी सतर्कता से क्या करती है, उन्हें सेकती है अपने पंखों से और उन्हें उलट पुलट भी बड़ी सतर्कता के साथ करती है। तो यहाँ पर माँ भी इसी प्रकार से बड़ी सतर्कता के साथ लालन लालन पालन करती है बच्चे को और अपने आंचल में छिपा के रखती है। तो इसलिए जो इसका फोर्थ वाला जो ऑप्शन है वो सही होगा। अगला देखिए, कोहिया किसे कहते हैं? तो ये क्या है, ये कौन से चैप्टर से आया आपका? ये भी आपका बिस्कोहर की माटी से ही पूछा गया है। कोहिया जो है वो एक जल पुष्प है, यानी कि पानी में उगने वाला, जल में उगने वाला एक पुष्प है, जिसे कुमोद और कोका भी कहा जाता है। कोका बेली, कुमोद और कोका बेली भी कहा जाता है। इस चैप्टर में ही आपको बताया गया है इसके दोनों नाम। तो ये छोटी छोटी जो बातें आपको याद रखनी होती हैं। ये पानी में ही उगता है और जहाँ पर भी गड्ढे होते हैं वहाँ पर ये क्या है, ये ज़्यादातर दिखाई देते हैं। इसलिए जो गांव में जो तालाब होते हैं वहाँ पर जो कोहिया हैं या फिर जो कुमोद, कोका बेली हैं, तीनों के तीनों एक ही है, वो वहाँ पर दिखाई देते हैं। तो कोहिया किसे कहा जाता है? तो आप देखिए फोर्थ वाला ऑप्शन जो है कुमोद को कहा जाता है, तो इसका सही होगा। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, औद्योगिकरण के विकास का प्रभाव हमारी नदियों पर किस प्रकार पड़ रहा है? तो औद्योगिकरण के द्वारा क्या होता है, हमारी जो नदियां हैं वो दूषित होती हैं, क्योंकि औद्योगिकरण के कारण जो उद्योग है वो जगह जगह खुल जाते हैं, नदियों के पास खुल जाते हैं, तो वो नदियों को, साफ सुथरी जो नदियां हैं उन्हें गंदा नाला बन, गंदा नाला बना देते हैं, उसमें परिवर्तित कर देते हैं, क्योंकि उद्योग का जो कूड़ा कर, कूड़ा करकट और इसके साथ साथ जो गंदा पानी होता है उन सब का निष्कासन कहाँ करते हैं, वो कहाँ पर छोड़ते हैं, नदियों में छोड़ देते हैं, जिसके कारण जो नदियाँ साफ सुथरी होती हैं उद्योगों के आ जाने के कारण वो क्या हो जाती है, दूषित हो जाती हैं। तो इसका जो सेकंड है वो इसका सही आंसर होगा।
तो आपको पता चला ये वाला क्वेश्चन कहाँ से आया था? ये वाला आपका जो क्वेश्चन है, ये अपना मालवा खाओ उजाड़ू सभ्यता में। तो ये जो चैप्टर का नाम है, इसमें से आया था। ये किसने लिखा है? ये प्रभाष जोशी ने प्रभाष जोशी ने लिखा है। तो ये वीडियो मैं आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर कोई कन्फ्यूज़न है तो कमेंट में आप बता सकते हैं, आपकी हेल्प की जाएगी। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, साइड में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि न्यू वीडियो नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में आ सके। Thank you.